हाउर फिक्स वान प्लास नोट एन्टुहंड्रेट 5G हेटफॉन जेक नोट कनेक्टेट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों तो अगर आप सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के दिवाइस में हेटफॉन जेक नोट कनेक्टेट प्रॉब्लम सॉल्फ किसी कर सकते तो दोस्तों अगर आप हेटफॉन अपने मुबाइल पर प्लग कर रहे हैं और उसी के साथ आपका जो हेटफॉन जेक है वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है तो दोस्तों कैसे आपको प्राइब करके बैल आइकून को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते तो चलिए दोस्तों वीडियो कि अपना जो हेटफोन का पलग होते हैं उसको थ्वहासा साफ करके देख सकते क्योंकि दोस्तों कई पर कच्रे वगएद्फ चले जाने से इस तरह के प्रउल्मी हो जाते हैं डिके तो आप स तो आपको next solution जाना है लेकिन दोस्तों यह solution आपको क्यों करना है सिम कार्ड यहां पर इजेग और इंसर्ट क्योंकि दोस्तों कई बार अगर सीम मिस्प्लेस होते हैं तो इस तरह केगा मुबाइल मिस्प्रेव करते हैं ठीक है तो यह चीज़ आप यहां पर फोलो कर सकते हैं और दोस्तों यहां पर अगर आपका problem अभी भी solve नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना होगा next में आप दोस्तों next में अपना जो mobile है उसको safe mode पर reboot कीजिए उसके लिए power button को press and hold करके रखना है power of के switch को 2 second click करकर रखना है और ok कर देना है जैसी ok करेगा दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा ठीक है तो mobile safe mode पर reboot करने का बाद देखिए solve हो जागा problem अगर इससे fix हो जाते है problem तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जो है दूसरे headphone try करके देखना होगा क्योंकि आपका जो headphone है उसमें कुछ भी टूटा हुआ है खराभी है तो problem हो स रही है problem अगर fix हो जाते हैं तो ठीक है अगर नहीं होते हैं तो hardwarely issue हो सकते हैं क्योंकि headphone का जो plug होते हैं वह दोस्तों hardwarely खराब हो जाते कभी कबार ठीक है तो आपको वह किसी भी technician के पास जाके fix कर लेना है उसके बाद आपका headphone jack आसानी से काम कर जाएगा तो यह था दोस्त OnePlus Note CE headphone jack not connected problem नमस्कार दोस्तों तो अगर आप सभी का तिकराच YouTube चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने OnePlus के device में headphone jack not connected problem solve किसी कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप headphone अपने mobile पे plug कर रहे हैं और उसी के साथ आपका जो headphone jack है वो connect नहीं हो पा रहे हैं तो दोस्तों कैसे आपको problem solve करना है यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ वीडियो को आन तक देखें जो भी solution होगा उसको follow कीजिए आपका problem solve हो जाएगा ठीक है तो वीडियो शुरू करने से पहले make sure channel को subscribe करके bell icon को click करें अगर शुरू करते हैं सबसे पहले आपको करना किया है आप दोस्तों अपने mobile को restart कीजिए headphone के jack को दुबारा से plug करके देखें उसके बार problem solve होते तो ठीक है अगर नहीं होते तो दोस्तों आप एक एरबाट लेके अपना जो headphone का plug होते है उसको थुरा साफ करके देख सकते हैं क्यो दोस्तों आपने mobile के SIM card को आप एजेक कीजिए एजेक करने के बाद अच्छे से place करके देखें ठीक है तो उसके बाद दोस्तों अगर काम कर जाते है problem solve हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं होते तो आपको next solution जाना है लेकिन दोस्तों यह solution आपको क्यों करना है SIM card यहाप एजे यहाँ पर अगर आपका problem अभी भी solve नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना होगा next में आप दोस्तों next में अपना जो mobile है उसको safe mode पर reboot कीजिए उसके लिए power button को press and hold करके रखना है power off के switch को 2 second क्लिक करकर रखना है और ok कर देना है जैसे ok करेगा दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा ठीक है तो mobile safe mode पर reboot करने के बाद देखे solve हो जागा problem अगर इससे fix हो जाते problem तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जो है दूसरे headphone try करके देखना होगा क्योंकि आपका जो headphone है उसमें कुछ भी टूटा हुआ है खराबी है तो problem हो सकते तो next headphone दूसरा try करके द देखना ठीक है mobile software update करके देखना mobile software update करने के बाद दोस्तों solve हो जाना चाहिए problem अगर fix हो जाते है तो ठीक है अगर नहीं होते तो hardwarely issue हो सकते है क्योंकि headphone का जो plug होते है वो दोस्तों hardwarely खराब हो जाते कभी कबार ठीक है तो आपको वह किसी भी technician के पास जाके fix कर लेना है उ अगले बस इतने थैंक्स वर आचिंग